नमस्कार, मैं हूं शाश्वत सिंह। News 4 Social में आपका स्वागत है। महाशिवरात्रि इस वर्ष गुरुवार 11 मार्च 2021 को मनाई जाएगी। शिवरात्रि सबसे महत्वपूर्ण हिंदू त्योहारों में से एक है जो भगवान शिव और देवी शक्ति के लिए मनाते हैं। महाशिवरात्रि को भगवान शिव का स्मरण और मंत्रों का उच्चारण, प्रार्थना और उपवास किया जाता है। भगवान शिव के लिए भक्त पूरी रात जागते रहते हैं। महाशिवरात्रि वह रात है जब शिव को तांडव नृत्य या आदिम सृजन, संरक्षण और विनाश का नृत्य दिखाया जाता है। विश्वासियों के अनुसार इसने दुनिया को विनाश से बचाया। हिंदू विद्वानों का कहना है कि महाशिवरात्रि वह दिन था जब शिव ने दुनिया की रक्षा के लिए जहरीली विष पिया था। महाशिवरात्रि को जीवन और दुनिया में आने वाले अंधेरे और अज्ञानता के स्मरण के लिए मनाया जाता है। अधिकांश त्योहारों के विपरीत रात में मनाया जाता है और यह एक महत्वपूर्ण घटना है। शिवरात्रि भी है जब देवी पार्वती और भगवान शिव ने फिर से शादी की। यह त्यौहार मुख्य रूप से भगवान शिव के लिए पूरे दिन उपवास और रात रात भर की जाने वाली बेल के प्रसाद से मनाया जाता है। महाशिवरात्रि पर शिव मंदिरों में शिव के पवित्र मंत्र ओम नमः शिवाय का जप किया जाता है। घरों और मंदिरों में विशेष पूजा होती है। यह माना जाता है कि भगवान शिव बेल वृक्ष के शौकीन हैं, जिन्हें बिल्व या बिल्व वृक्ष के रूप में भी जाना जाता है, और इसके पत्ते और फल अभी भी उनकी पूजा में मुख्य भूमिका निभाते हैं। पूरे भारत के मंदिरों में विशाल सभाएं होती हैं। हालांकि सबसे बड़ा उत्सव उज्जैन, मध्य प्रदेश में आयोजित किया जाता है, जहां माना जाता है कि भगवान शिव रुके थे। शैव धर्म के अनुसार त्योहार उस रात को चिन्हित करता है जब भगवान शिव ने सृष्टि, संरक्षण और विनाश का दिव्य नृत्य किया। इस दिन अपने भगवान को प्रसन्न करने के लिए भक्त देश भर में एक विशेष महाशिवरात्रि व्रत और शिव मंदिर का अवलोकन करते हैं, जो कि शिवलिंग को फल और दूध चढ़ाते हैं, जो शिव का एक प्रतिष्ठित प्रतिनिधित्व है। जबकि यह त्योहार भगवान शिव और देवी पार्वती की शादी की सालगिरह के रूप में मनाया जाता है, लेकिन इस त्योहार का बहुत अधिक महत्व है। उदाहरण के लिए पुराणों के अनुसार शिवरात्रि के दिन भगवान शिव ने समुद्र मंथन के दौरान जहर के बर्तन का सेवन करके मानव को बचाया था। अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए News 4 Social.